देखिए, west bengal में चुनाव होने वाले हैं और भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा जी अभी होके आए हैं, जिनके ऊपर कुछ पथराव हुआ था, और आज शायद दो दिन के दौरे पर गृह मंत्री अमित शाह जी जाने वाले हैं। और इसी बीच में केंद्र सरकार अपनी हरकत रोक नहीं रहे हैं। उन्होंने तीन अधिकारियों के डेपुटेशन के आदेश भेजे हैं, जबकि west bengal सरकार ने आपत्ति दर्ज की थी कि नहीं ऐसा, लेकिन उसके बावजूद भेजे हैं। और जाहिर है कि छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री ने भी उसमें समर्थन किया है ममता जी का, जिन्होंने कहा है कि फेडरलिज्म के की जो विचारधारा है, जो संवैधानिक प्राविधान है, ये उसके खिलाफ है। और मेरा तो ये मानना है, मुझे जानकारी इसकी कि जो डेपुटेशन के आदेश आने के बावजूद भी राज्य सरकार को अधिकार है कि उसको अधिकारी को रिलीव ना करे, तो वो ये मान्यता है। तो लेकिन सरकार को, केंद्र सरकार को इस तरह के हस्तक्षेप जो बिल्कुल एपरेंट फेडरलिज्म के खिलाफ है, उससे बचना चाहिए। देखिए, भारतीय जनता पार्टी का तो पुराना खेल है कि वो उनका जनाधार खुद का नहीं है, तो दूसरी पार्टियों के लोगों को तोड़ने की कोशिश करते हैं, जानने की कोशिश करते हैं। तो वही खेल west bengal में भी चल रहा है।
फिक्र आपकी, सोमवार से शुक्रवार रात नौ बजे सिर्फ TV9 Bharatvarsh पर।